आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम फिर आपके लिए एक और वीडियो लेकर हाजिर हैं और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कोरोना के कितनी तरह के टेस्ट हो रहे हैं, टेस्ट के तरीके क्या हैं और रिजल्ट आने में कितना समय लगता है। तो दोस्तों, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अभी देश में चार तरह के कोरोना टेस्ट हो रहे हैं, जिनमें एक नंबर पर है rt pcr test, दूसरा cb net test, तीसरा rapid antigen test और चौथा rapid antibody test. तो दोस्तों, पहले बात करते हैं rt pcr test की। ये टेस्ट सिर्फ लैब में ही होता है। इस टेस्ट में एक ट्यूब की मदद से गले और नाक से स्वाब लेते हैं। दस सेकंड में प्रोसेस पूरा हो जाता है। इसके बाद एक मशीन के जरिए आरएनए निकालते हैं। फिर आरटीपीसीआर मशीन में आरएनए डाले जाते हैं। डेढ़ घंटे में पता चलता है कि आरएनए में वायरस है या नहीं। इस टेस्ट का रिजल्ट आने में बारह से सोलह घंटे लगते हैं। अब बात करते हैं cb net test की। ये एक chip based R T P C R kit है। इससे आमतौर पर टीबी और एचआईवी की जांच होती थी। इसमें भी नाक या गले से स्वाब लेते हैं। अगर टेस्ट पॉजिटिव हो तो rt pcr test होगा। इस टेस्ट का रिजल्ट आने में दो से तीन घंटे लग जाते हैं। अब बात करते हैं rapid antigen test की। किसी क्षेत्र में अगर कोई पॉजिटिव केस आता है तो उस क्षेत्र में वायरस का फैलाव देखने के लिए इस टेस्ट को किया जाता है। यह टेस्ट ब्लड या स्वाब के सैंपल से होता है। स्वाब नाक से ही लिया जाता है। सैंपल को किट में मौजूद केमिकल में डुबोते हैं, फिर इस लिक्विड के टेस्ट से वायरस की उपस्थिति पर जांचते हैं। इस टेस्ट का रिजल्ट आने में बीस से तीस मिनट ही लगते हैं, लेकिन तीस चालीस परसेंट मामलों में संक्रमण हाथ में नहीं आता। टेस्ट नेगेटिव हो मगर लक्षण दिखें तो आरटीपीसीआर जरूरी करें। अब बात करते हैं rapid antibody test की। ये कोई कोरोना टेस्ट नहीं है। ये सिर्फ जांच करता है कि वायरस से लड़ने के लिए एंटीबॉडी शरीर में है या नहीं। ये टेस्ट ब्लड के सैंपल से होता है। इसमें ब्लड में एंटीबॉडी जांचते हैं। कोरोना में आईजीएम एंटीबॉडी संक्रमण के दौरान बनता है और आईजीजी एंटीबॉडी ठीक होने के बाद। इस टेस्ट का रिजल्ट आने में पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं। ये टेस्ट आबादी में संक्रमण का स्तर देखने के लिए होता है। संक्रमण बहुत हल्का हो तो नतीजे गलत भी हो सकते हैं। अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि क्या मुझे टेस्ट करवाना चाहिए? तो दोस्तों, कोरोना टेस्ट डॉक्टर की सलाह पर ही होगा और ये भी डॉक्टर की सलाह पर ही डिपेंड करता है कि आपका कौन सा टेस्ट होगा। अगर लक्षण गंभीर हैं तो आरटीपीसीआर वरना antigen test भी हो सकता है।
मैं आशा करता हूं कि आपको आपके सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे जो अभी तक आपके दिमाग में घूम रहे थे कोरोना टेस्टों को लेकर। तो ये थे वो चार कोरोना टेस्ट। वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर अभी भी कोई सवाल है जो आपके दिमाग में घूम रहा है तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिएगा और मुझे अब आज्ञा दीजिए।